अब सुनियो मूल वचन प्रकार, जब नहीं उपज्यो मोह अहंकार। नाही निराकार नाही शून्य, ना निर्गुण ना निरंजन, ना ईश्वर ना मूल प्रकृति, तादिन की कौ आपा बीती। निज लीला ब्रह्म बाल चरित्र, जाकी इच्छा मूल प्रकृत। नयन के पाओ पल में इशारत, कई कोटि ब्रह्मांड उपजत खपत। इत खेल पैदा इन रवेश, त्रिलोकी ब्रह्मा विष्णु महेश, त्रिलोकी ब्रह्मा विष्णु महेश। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। अब सुनियो मूल वचन प्रकार। प्रणाम सुंदर साथ जी, प्रणाम। महामती प्रणीत तारतम वाणी, तारतम वाणी का हम श्रवण कर रहे हैं और कल तक हम लोग सुन रहे थे कि शास्त्र में जो दार्शनिक पक्ष है या ब्रह्म निरूपण का जो विषय है, उस विषय में Mahamati Prannath Ji का मान्यता क्या है और Mahamati Prannath Ji द्वारा सृष्टि को उन्होंने किस तरह से देखा और किस तरह से सृष्टि से ऊपर उठने का और आत्मा को मोक्ष प्रदान करने का विषय जो है उसके ऊपर हम चिंतन कर रहे हैं। पहले तो प्राणनाथ जी ने ये बताया कि वास्तव में सृष्टि कहाँ से बनी है। तो शास्त्रों में उत्तम पुरुष, वेदों में अक्षरातीत शब्द है और अक्षर शब्द है। तो अक्षर ब्रह्म, अक्षर ब्रह्म द्वारा वेदों में अक्षर ब्रह्म के लिए कहा कि चतुष्पाद अक्षर ब्रह्म, ये शब्द आया। उसमें से चौथा पाद जो अव्याकृत ब्रह्म है, वो अव्याकृत ब्रह्म का भी चतुष्पाद है।
अर्थात अव्याकृत ब्रह्म के अंदर भी महाकारण है, कारण है, सूक्ष्म है और स्थूल है। उसको कहा जाता है, स्थूल को कहा जाता है अपर प्रणव और पर प्रणव। ये वो जगह है जैसे हमारे अंतस्करण में, एक तो हमारा अंतस्करण मन है, और मन से जब हम कुछ भी कल्पना करते हैं तो मन का पूरा पूरा प्रयोग नहीं होता है। मन का जो छोटी सी वृत्ति है वो जा कर के हम कुछ कार्य करते हैं। इसलिए हमें व्यवहार में कहा गया है कि मन को पूरी तरह लगाओ। कहने का मतलब है मन पूरी तरह नहीं लगता है और मन का कुछ अंश जा कर के हम कार्य करते हैं। जब हमारे में ये जो एक अपनी जो भाषा में, अपने प्रयोग में इस चीज़ को हम अनुभव करते हैं, ऐसे ही इसको ऊपर उठा करके परमात्मा ब्रह्म द्वारा सृष्टि बनने प्रसंग में भी जो है परमात्मा का बहुत कम शक्ति द्वारा चिंतन मात्र से ये सो संसार बना हुआ है, सृष्टि बनी हुई है। इस विषय में जो वेदों ने कहा वो उसका अनुभव करा रहे हैं प्राणनाथ जी महाप्रभु। तो उन्होंने कहा कि वो अव्याकृत ब्रह्म का भी जो मन स्वरूप है, स्थूल स्वरूप है, और जिसको शास्त्रों में पर प्रणव और अपर प्रणव करके कहा है, तो पर प्रणव अपर प्रणव द्वारा ये पांच तत्व का संसार बनता है स्थूल स्वरूप, और पर प्रणव द्वारा इसमें संसार में चेतन आता है। वो ब्रह्म के, अक्षर ब्रह्म के पास खड़े होकर के देखेंगे तो ये उनका मन ही संसार में चेतन और जड़ बन करके फैल जाता है। अब संसार के हिसाब से वो आत्मा स्वरूप, जीव स्वरूप, ईश्वर स्वरूप भले हम कहें, लेकिन जागृत से अगर देखें अक्षर ब्रह्म से, तो ये अक्षर ब्रह्म का मन ही संसार में आकर के जड़ और चेतन होकर के फैल जाता है। प्यारे भक्तजन महानुभाव, इस तरह से Mahamati Prannath Ji ने सृष्टि को महाकारण से देखा है और शास्त्रों ने प्रयास किया है कार्य से, अर्थात महाकारण तक पहुंचने के लिए, कारण तक पहुंचने के लिए स्थूल जगत से शुरू किया है। इसीलिए संसार के हिसाब से लक्ष्य ही बन गया कि जड़ से चेतन की यात्रा, उसी को वेदों ने तमसोमा ज्योतिर्गमय कहा। बात ठीक है। तम मतलब शरीर, अंधकार, प्रकृति से पुरुष की ओर प्रस्थान करना है, और तमसोमा ज्योतिर्गमय, मृत्युर्मा अमृतम गमय। लक्ष्य ठीक है, ये शरीर मृत्यु से भरा हुआ है, संसार मृत्यु मृत्युपूर्ण है, तो अब परमात्मा की ओर यात्रा करना है।
तमसो मा ज्योतिर्गमय, मृत्युर्मा अमृतम गमय, मृत्यु से अमृत की ओर यात्रा। असतो मा सतगमय, शरीर असत है और सत परमात्मा है, उस तरफ की यात्रा। ये बात जो है सृष्टि से परमात्मा की ओर। कबीर ने कहा अक्षर पुरुष एक वृक्ष है, निरंजनता की डार, त्रिगुण स्वरूप शाखा भय पत्र भयो संसार। कबीर जी भी अपने जमाने के बहुत एकदम सृष्टि के विषय में गहरा चिंतन उन्होंने किया है। तो कहा कि अक्षर ब्रह्म एक बीज की तरह है, अक्षर पुरुष एक वृक्ष है और निरंजनता की डार, त्रिगुण स्वरूप शाखा भय पत्र भय संसार। महामंत्री ने कहा यामे माँ विष्णु मन मन थे त्रिगुण ताते थिर सब उत्पन्न। भक्तजन महानुभाव, इस तरह से संसार बनने का प्रसंग। और कुरान में कहा कुन्न हो जा, हो जा बनने पर अब खुदा द्वारा सृष्टि बनने की प्रसंग वहाँ भी वही है। अब ये जो संसार बन गया है, यहाँ पर अब शास्त्रों में तीन प्रकार के सृष्टि की बात कही है। एक है जीव सृष्टि, और एक है ईश्वरीय सृष्टि, और दूसरा जो तीसरा सृष्टि जो है वो ब्रह्म सृष्टि है। अब आइए, शास्त्रों में तीन सृष्टि है, जीव, ईश्वरी, ब्रह्म सृष्टि। लेकिन यहाँ उसका अर्थ इस तरह से करते हैं कि जब ये जो चेतन है, जो आत्मा है, जब शरीर के साथ संबंध रख करके शरीर संसार व्यवहार में उलझ जाता है तो ये जीव जो है जीवात्मा कहा जाता है। जब ये आत्मा ज्ञान द्वारा, सत्संग द्वारा जब शरीर से ऊपर उठ करके, शरीर से डिटैच होकर के जब वो आत्मा स्वरूप में खड़ा हो जाता है तो वो ईश्वरी सृष्टि हो जाता है, वो ईश्वर ईश्वर का अनुभव करने लगेगा। जब ईश्वर भी उत्पत्ति है, ईश्वर को भी उत्पत्ति हुई जो ब्रह्म से, वो है निराकार ब्रह्म। तो अब ये आत्मा असली स्वरूप में वो निराकार स्वरूप है, तो ये हो गया ब्रह्म सृष्टि, ब्रह्मात्मा। ऐसे शब्द शास्त्रों में <clears throat> वर्णन है। शास्त्रों में शब्द है वो अपौरुषीय शब्द है, ये परमात्मा के आदेश द्वारा आया हुआ शब्द है, लेकिन अर्थ करने वाले और समझने वालों ने तीन सृष्टि का दर्जा इस तरह से लिया हुआ है। जबकि Mahamati Prannath Ji कहते हैं कि ये संसार बनने में जो कारण है, कोई भी कार्य होता है उसका कुछ न कुछ कारण होता है।
तो कहते हैं कि ये अक्षर ब्रह्म द्वारा स्वप्निक ब्रह्मांड जो बना हुआ है और जीव सृष्टि की उत्पत्ति हुई है, ये जीव सृष्टि का जो एक जो संसार जो नाटक है वो दिखाने वो किसके लिए तैयार किया है ये सृष्टि? तो प्राणनाथ जी महाप्रभु कहते हैं कि ये जीव सृष्टि जो शब्द है ये नारायण ने एकोहम बहुश्याम कहने पर एक अपरा प्रकृति द्वारा जड़ बन गया और अपरा प्रकृति द्वारा चेतन जीव बन गया, शरीर और जीवात्मा। तो ये संधि हो गया। बस चाहे यहाँ का जड़ हो चाहे चेतन नाम हो, और या उसको जीवात्मा कहें, आत्मा कहें या ईश्वर का अंश कहें, ये है क्षर ब्रह्मांड का नारायण द्वारा उत्पन्न जीव सृष्टि ये है। अब इस जीव सृष्टि का जो खेल है, ये जो नाटक है, स्वप्निक जो एक नाटक है, कोई भी हम गांव में एक नाटक तैयार करते हैं तो कुछ पार्टिकुलर कोई फंक्शन हो, कुछ उत्सव हो, वहाँ प्रस्तुत करने के लिए हम नाटक तैयार करते हैं और वो नाटक देखने के लिए कोई न कोई दर्शक आते ही हैं, वो दृष्टा हो जाते हैं और जो नाटक कर रहे हैं वो दृश्य हो जाते हैं। ऐसे ही दृष्टा दृश्य विवेचन। तो ये जीव सृष्टि जो नारायण सृष्टि जो है ये है दृश्य। अब दृष्टा कौन है? तो दृष्टा है परब्रह्म परमात्मा के धाम से आई हुई जो ब्रह्म आत्मा जो है वो दृष्टा रूप में संसार में आए। तो जीव सृष्टि हो गया दृश्य, जबकि शास्त्र में ही है तीन सब, तीन तीन सृष्टि, जीव सृष्टि, ईश्वरीय सृष्टि, ब्रह्म सृष्टि। लेकिन तारतम्य जो तीन सृष्टि की व्याख्या किस तरह से करती है? नारायण द्वारा उत्पन्न जड़ चेतन जितने भी देवी देवता चौरासी लाख योनि जितने भी हम शास्त्रों द्वारा जो मिलते हैं, ये है जीव सृष्टि। उसका जो शुरुआत जहाँ से हुई है ईश्वर से हुई है, भले ही ईश्वर से हुई हो, लेकिन ये जीव और ईश्वर एक ही है, ये ज्ञान यहाँ तक ठीक है, लेकिन ये सृष्टि सनातन के अंदर की बात है। ये सब जीव सृष्टि है। अब इस जीव सृष्टि का जो खेल है देखने के लिए दिव्य परम धाम से ब्रह्मात्माएं यहाँ पर आती है। बस उनकी जो आने की जो सत्ता, ब्रह्मात्माओं की जो सत्ता जो है इस संसार में जो आता है, और वो संसार के जीव सृष्टि बहुत समय से साधना करते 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 शुद्ध पवित्र जीव, जब पवित्र जीव होता है, उस जीव को पात्र बना करके, उस जीव को अधिष्ठात्री बना करके अब ब्रह्मात्मा संसार में खेल देखते हैं। तो दो तो हो गया, एक तो नारायण द्वारा उत्पन्न जीव सृष्टि हो गया और एक गीता का उत्तम पुरुष वेदों का अक्षरातीत धाम से ब्रह्म, ब्रह्म आत्माएं जो है वो ब्रह्म आत्माओं का शूरता जो है इस संसार में आकर के उस जीव में प्रवेश होते हैं और वो संसार देखते हैं, संसार का अनुभव करते हैं। इसलिए उनके लिए बनी हुई सृष्टि है, इसका महाकारण ये है। अब एक तो उत्तम पुरुष के धाम से आए, ब्रह्म सृष्टि हो गई, ब्रह्म के धाम से आए सृष्टि में, इसलिए ब्रह्म, ये आत्मा का नाम ब्रह्म सृष्टि है। अब बीच में एक अक्षर धाम है जो ब्रिज कोर्स जैसा है। अक्षरातीत ब्रह्म और क्षर ब्रह्म को जानने के लिए बीच में एक तंतु है, वो है अक्षर ब्रह्म। तो अक्षर ब्रह्म के धाम से संसार में ईश्वरीय आत्मा आई है। रखोपा रूह कारण महामती प्राण जी अपनी वाणी में कहते हैं कि जीव सृष्टि को दिया हुआ ज्ञान को फिल्टर करके और उत्तम पुरुष के लिए दिया हुआ जो संदेश है, जो ज्ञान है, उसको समझ करके बीच में जो है ब्रह्मात्माओं का ब्रह्मधाम का दर्शन और ये जीव सृष्टि को समझाना और जीव सृष्टि को ब्रह्म, ब्रह्मधाम तक पहुंचाना या वहाँ का ज्ञान देना, एक ज्ञान की वृत्ति है अक्षर ब्रह्म का, उसको बोलते हैं ईश्वरी सृष्टि। तो ये हद संसार में बेहद भूमि से दो जगह से प्लेन ऑफ कॉन्शियसनेस जिसको कहा जाता है, वो चेतना का यहाँ पर आगमन है। तो कबीर जी भी कहते हैं, हद चले मानवी बेहद चले साध, हद बेहद दोनों तजे ताको मद अगाध। उन्होंने संकेत करके बताया कि यहाँ पर हद चले मानवी, साधारण जीव सृष्टि जो है वो उनका बुद्धि हद तक का है, और बेहद भूमि से भी यहाँ पर आत्माएं आई है, वो है हद चले मानवी बेहद चले साध। बेहद किसको कहते हैं? अक्षर ब्रह्म द्वारा, अक्षर ब्रह्म की जो चतुष्पाद में जो चतुष्पाद है, अव्याकृत और सबलिक ब्रह्म और केवल ब्रह्म, सत्स्वरूप ब्रह्म जो है, ये है बेहद एरिया। तो Mahamati Prannath Ji ने अपनी वाणी में लक्ष्य निरूपण दिया आत्माओं को कि हद पार बेहद है और बेहद पार अक्षर। तो अक्षर ब्रह्म का जो एरिया है, अक्षर ब्रह्म के जो भूमिका है, ये अनंत अनंत ऐसे ब्रह्मांड का वो बीज रूप है। लेकिन Mahamati Prannath Ji का लक्ष्य अक्षर तक भी नहीं है। उन्होंने कहा हद पार बेहद, हद बेहद पार अक्षर और अक्षर पार वतन है।
उस अक्षर धाम से भी उस पार जो है अक्षरातीत परब्रह्म का धाम है। शास्त्रों में संकेत होते हुए भी समझ नहीं पाए, तो उन्होंने अब कैसे अर्थ लगाया कि ये शरीर के अंदर जो जीव है और ये जीव जब तक शरीर के साथ संबंध है ये जीव सृष्टि हो गया। जब ये शरीर से अलग हुआ, ज्ञानी हो गया, तो ये अक्षर हो गया, अर्थात ईश्वरीय सृष्टि हो गई। और जब ये अपना मालिक नारायण को जानता है और नारायण धाम पहुंचता है तो ये आत्मा ब्रह्म सृष्टि हो गई। ऐसा नहीं है, यहाँ चेतन ही तीन दर्जा से आया है। कोई जीव जो है उसको <clears throat> जैसे <clears throat> गधे को नहाने धोने से गौ नहीं बनती, उसकी प्रकृति ही जो है सृष्टि के अंदर अलग-अलग है। उसी तरह जीव सृष्टि ये क्षणिक है, नाशवंत है, स्वप्निक है, इनकी एरिया क्षर ब्रह्मांड ही है। अब आई बात, तीन प्रकार के सृष्टि का जब तारतम्य द्वारा अलोक-, अवलोकन हो जाता है तो अब तारतम्य ज्ञान संदेश देने को प्रारंभ करते हैं। इसी ग्रंथ में, इसी तारतम्य सागर में ज्ञान किस तरह से है, जीव सृष्टि का, जीव सृष्टि के लिए भी यहाँ पर ज्ञान है, एक संदेश के रूप में है, और ईश्वरीय सृष्टि के लिए भी यहाँ पर ज्ञान है, उपदेश की तरह है, और वो परम धाम से आई जो ब्रह्म आत्माएं हैं उनके लिए भी यहाँ ज्ञान है और उनके आदेश के रूप में है। ज्ञान यही है। ब्रह्म सृष्टि जब इस ज्ञान को लेते हैं तो वो अपना घर, अपना जिस घर से आए हैं, जिस धाम से आए हैं, उनको भूले हुए हैं और उनको जगाने का स्वतः ये काम अपने आप ये तारतम्य ज्ञान करता है। उस आत्मा को ऐसा टच हो जाता है कि जब यहाँ दिव्य परम धाम की जब बातें यहाँ शुरू हो जाती है तो इनको लगता है या तो वो तो मेरे घर की बात हो रही है। प्यारे भक्तजन महानुभाव, इस तरह से दिव्य परम धाम से आई ब्रह्मात्माओं को याद दिलाने के लिए जब ये ज्ञान प्रस्तुत होता है धरती में, तो वो ज्ञान एक आदेश की तरह होता है कि हे आत्मा हो, तुम इस घर, ये घर तुम्हारा नहीं है।
मध्यकालीन भारत के समाज सुधारक एवं युग प्रवर्तक बुंदेलखंड के महाराजा छत्रसाल के धर्मगुरु Mahamati Prannath Ji के प्राकट्य के 400 वर्ष पूर्ण होने के पावन अवसर पर विश्व भर में फैले उनके अनुयायियों सुंदर साथ समूह द्वारा संत शिरोमणि स्वामी सदानंद जी महाराज की अध्यक्षता में दिल्ली में अंतर्राष्ट्रीय महामती प्राणनाथ चतुर्थ शताब्दी महामहोत्सव आगामी 18 से 23 सितंबर 2018 तक धूमधाम से मनाया जा रहा है। उक्त अवसर पर Mahamati Prannath Ji के मूल ग्रंथ के 400 पारायण, श्रीमद् भगवत कथा, कृष्ण कथा, महामती प्राणनाथ विचार एवं विद्वत गोष्ठी, सांस्कृतिक कार्यक्रम, संत सम्मेलन, राजनेताओं द्वारा Mahamati Prannath Ji के प्रति मंतव्य, महामती प्राणनाथ एवं छत्रसाल मिलाप नाटक आदि की प्रस्तुति की जाएगी। स्थान 18 से 22 सितंबर 2018 तक विशाल एनक्लेव राजौरी गार्डन में प्रातः 9 बजे से रात्रि 9 बजे तक और 23 सितंबर 2018 को प्रातः 9 बजे से विशाल शोभा यात्रा दोपहर 2 बजे से रात्रि 9 बजे तक। विविध कार्यक्रम स्थान Chhatrasal stadium, model town, दिल्ली में आप सभी को हार्दिक आमंत्रण है।